Hello guys, a very good morning to all of you. स्वागत है आप सभी का online study academy में। आज डेट है 23 अक्टूबर 2020 और आज की डेट के जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs हैं वो डिस्कस करेंगे हम इस वीडियो में। साथ ही देखेंगे कुछ इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स और उसके बाद है क्विज, तो मेक श्योर वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो आइए शुरू करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन है, which state has topped in the anaemia Mukt Bharat index. Anaemia Mukt Bharat सूचकांक में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर है? तो अभी हाल ही में अनीमिया मुक्त भारत इंडेक्स जारी किया गया है और इस इंडेक्स में हरियाणा टॉप पे है। और अनीमिया क्या होता है? अनीमिया एक मेडिकल कंडीशन होती है जहाँ पे जो ब्लड है उनमें रेड ब्लड सेल्स काफ़ी ज़्यादा कम हो जाती हैं, तो इस कारण से जो पर्सनस हैं उनके उनमें खून की भी कमी हो जाती है। और रेड ब्लड सेल्स में कमी के अलावा जो रेड ब्लड सेल्स होता है उनके फंक्शन में भी इफेक्ट पड़ता है। तो इसी मेडिकल कंडीशन को कहा जाता है एनीमिया। तो ये जो एनीमिया मुक्त भारत है ये इनिशिएटिव था ministry of health and family welfare का और उसके साथ ही यूनिसेफ। और इसी इंडेक्स में भारत के 29 राज्यों की रैंकिंग तैयार की गई है और उसी रैंकिंग में जो हरियाणा है उसने टॉप किया है। इस इंडेक्स में स्कोर रहा हरियाणा का 46.7 और 2019-20 में इम्यूनाइजेशन में भी हरियाणा ने 93% हासिल किए हैं। तो टॉप किया हरियाणा ने। दूसरे नंबर पर रहा है वेस्ट बंगाल यानी पश्चिम बंगाल और तीसरे नंबर पर रहा है हिमाचल प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, with which country India has organised business forum recently. हाल ही में किस देश के साथ भारत ने बिजनेस फोरम का आयोजन किया है? तभी हाल ही में भारत और वियतनाम के बीच में बिजनेस फोरम ऑर्गेनाइज कराया गया था। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर 3 वियतनाम। तो ये बिजनेस फोरम ऑर्गेनाइज कराया गया था वर्चुअली। दोनों ही देशों के बीच जो ट्रेड और इन्वेस्टमेंट है उसको ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ावा देने के लिए ये फोरम ऑर्गेनाइज कराया गया था। हालांकि 2019-20 में भारत और वियतनाम के बीच में लगभग बारह दशमलव तीन चार बिलियन डॉलर का जो है बिजनेस हुआ है, इन्वेस्टमेंट और ट्रेड हुआ है, लेकिन फिर भी इसे कम माना जा रहा है और इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा दोनों देशों के बीच में ट्रेड और इन्वेस्टमेंट को बढ़ाने के लिए जो है तो ये फोरम ऑर्गेनाइज़ कराया गया था। तो भारत जो है वियतनाम को meat, fishery product, corn, steel, pharmaceuticals, cotton, machinery जो है ये एक्सपोर्ट करता है। वहीं बात करें इंपोर्ट क्या करता है तो mobile phone, electrical machinery, equipment, computers, electronic hardware, natural rubber, chemicals, coffee, तो ये सब चीज़ें भारत वियतनाम से इंपोर्ट करता है। और वियतनाम की बात करें तो यहाँ के प्रेसिडेंट हैं एनगुएन फू ट्रोंग, प्राइम मिनिस्टर हैं हैगुएन जुआन फूक, कैपिटल है हैनोई और करेंसी है डोंग।
नेक्स्ट क्वेश्चन है who has launched first ever khadi fabric footwear of India? Bharat के पहले खादी फैब्रिक जूते किसने लॉन्च किए हैं? तो अभी हाल ही में M S M E minister Nitin Gadkari ji ने लॉन्च किया है भारत के पहले खादी फैब्रिक जूते, यानी खादी फैब्रिक फुटवेयर्स। तो ये जो high quality fabric footwear launch किए गए हैं M S M E minister Nitin Gadkari ji के द्वारा, तो इसमें आपने देखे होंगे जो ट्रेडिशनल टाइप के शूज़ रहते हैं, ठीक है, उसके अलावा लेडीज़ के लिए जो जूतियाँ होती हैं या सैंडल्स होती हैं, तो ये सब डिज़ाइन किए गए हैं और इनको डिज़ाइन किया है के वी आई सी यानी Khadi and village industries commission ने। और इनमें खादी फैब्रिक का यूज़ किया गया है, जैसे कि सिल्क, कॉटन और वूल। तो इन चीज़ों का यूज़ करके ये जूती या जूते बनाए गए हैं। और भारत के अलग-अलग हिस्सों से जो भी पेंटिंग है, वहाँ की चीज़ों को जो दर्शाती हुई पेंटिंग है, वो पेंटिंग बनाई गई है इन जूतों में। ओके, तो इस तरह से एक तरह से आर्ट को भी प्रमोट किया जा रहा है इन फुटवेयर के थ्रू। और इसके लिए के वी आई सी ने एक अलग से ई पोर्टल भी लॉन्च किया है, जहाँ पे ये जो फुटवेयर्स हैं इनको बेचा जाएगा ऑनलाइन ही। तो इसके लिए प्राइस रखी गई है 1100 से लेके 3300 पर पेयर की प्राइस रखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where will the North Atlantic Treaty Organization that is NATO set up a new space centre? Uttar Atlantic संधि संगठन यानी कि नाटो का नया अंतरिक्ष केंद्र कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो नाटो का नया एक स्पेस सेंटर स्थापित किया जाएगा रैमस्टेन में। और ये रैमस्टेन कहाँ है? ये है जर्मनी में। ठीक है, तो जर्मनी के रैमस्टेन में स्थापित किया जाएगा नाटो का एक नया स्पेस सेंटर। तो ये सेंटर जो है स्पेस ऑब्जर्वेशन के लिए बनाया जा रहा है, यानी अंतरिक्ष में जो अलग-अलग तरह की घटनाएँ होती हैं, उसके अलावा जो अलग-अलग तरह के खतरे होते हैं सैटेलाइट्स के लिए, तो उन सब पे ये नज़र रखेगा। और भविष्य में बात करें तो इनको, इसको एज अ डिफेंस के लिए एक कमांड सेंटर के रूप में यूज़ किया जाएगा। इसके अलावा जो चाइना और रशिया के द्वारा एग्रेसिव पॉलिसीज़ बनाई जा रही हैं स्पेस सेक्टर में, उनको काउंटर करने के लिए भी ये काफ़ी हद तक काम आएगा। तो इसीलिए ये नया स्पेस सेंटर को स्थापित किया जा रहा है रैमस्टेन जर्मनी में। तो जो नाटो है इसका फुल फॉर्म है the North Atlantic Treaty Organization और ये एक नॉर्थ अटलांटिक अलायंस है कि ये एक इंटर गवर्नमेंटल मिलिट्री अलायंस है जिसमें लगभग 30 नॉर्थ अमेरिकन और यूरोपियन कंट्रीज़ मेंबर हैं। और इसकी स्थापना की गई थी जब नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी साइन की गई थी 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास में, तब इसकी स्थापना की गई थी। इसका वैसे तो हेडक्वार्टर है बेल्जियम के ब्रुसेल्स में, और ब्रुसेल्स में कहाँ? तो ब्रुसेल्स में ईवीर में। और अगर बात करें तो एलाइड कमांड ऑपरेशंस का जो हेडक्वार्टर है ये है बेल्जियम के मोन्स में। और जब नाटो स्टार्ट हुआ था शुरू में उन्नीस सौ उनचास में, तब उस समय उसमें बारह मेंबर्स थे, और अगर अभी प्रेजेंट में बात करें तो टोटल मेंबर्स हो गए हैं तीस।
तो तीस मेंबर्स हैं जो कि हैं नॉर्थ अमेरिकन और यूरोपियन कंट्रीज़। और अगर बात करें भारत की तो भारत नाटो का मेंबर नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है who has been appointed as India's next ambassador to Republic of San Marino San Marino गणराज्य में भारत के अगले राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो अभी हाल ही में नीना मल्होत्रा, जो कि इटली में अभी प्रेजेंट में कार्यरत हैं भारत के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में, उन्हें रिपब्लिक ऑफ सैन मरीनो में भी भारत के अगले एम्बेसडर के रूप में नियुक्त कर दिया गया है। तो option number two Neena Malhotra is the correct answer. उसके अलावा जो राहुल श्रीवास्तव जी हैं, ये रोमानिया में भारत के राजदूत के रूप में नियुक्त हैं और रोमानिया के साथ ही साथ कुछ ही दिनों पहले इन्हें अल्बेनिया, ओके, अल्बेनिया में भी भारत के अगले एम्बेसडर के रूप में नियुक्त कर दिया गया है। जो जयदीप मजूमदार हैं, ये वैसे तो ऑस्ट्रिया में भारत के राजदूत के रूप में नियुक्त हैं और कुछ दिनों पहले इन्हें ऑस्ट्रिया के साथ साथ होली सी, ओके, होली सी में भारत के अगले एम्बेसडर के रूप में नियुक्त कर दिया गया है। और जो रवीश कुमार जी हैं, ये फिनलैंड में भारत के राजदूत के रूप में नियुक्त थे और कुछ ही दिनों पहले इन्हें फिनलैंड के साथ ही साथ एस्टोनिया में भी भारत के अगले राजदूत के रूप में नियुक्त कर दिया गया है। तो जो सैन मरीनो है, यहाँ की कैपिटल है सैन मरीनो ही, ओके, कैपिटल का नाम भी है सैन मरीनो और करेंसी है यहाँ की यूरो। नेक्स्ट क्वेश्चन है which ship has been commissioned into Indian Navy at Visakhapatnam recently. हाल ही में विशाखापट्टनम में भारतीय नौसेना में किस जहाज़ को सेवा में लाया गया है? तो अभी हाल ही में I N S Kavaratti को कमीशन किया गया है इंडियन नेवी में और कहाँ पे कमीशन किया गया है? विशाखापट्टनम में। तो ये चीज़ याद रखिएगा, I N S Kavaratti को विशाखापट्टनम में इंडियन नेवी में कमीशन किया गया है। ये जो I N S Kavaratti है, ये उन चार स्वदेशी निर्मित anti submarine warfare stealth corvettes में से हैं जिन्हें कमोर्टा क्लास कॉर्वेट्स या प्रोजेक्ट 28 के अंडर में डेवलप किया जाना था। तो इस शिप को डिज़ाइन किया गया है directorate of naval design DND के द्वारा और इसे बिल्ड किया गया है यानी बनाया गया है Garden Reach Ship Builders and Engineers जो कि कोलकाता के हैं। और जो I N S Kavaratti है, ये लगभग जो इसकी जो कंस्ट्रक्शन हुई है तो 90 परसेंट जो पार्ट्स हैं जो बनाए गए हैं 90 प्रतिशत वो पूरी तरह से स्वदेशी चीज़ों का यूज़ करके बनाया गया है। ओके, तो 90 प्रतिशत स्वदेशी चीज़ों से बना है और 10 परसेंट जो है तो इम्पोर्टेड पार्ट्स लगे हुए हैं। और जो प्रोजेक्ट 28 है इसे अप्रूव किया गया था 2003 में। इसके अंडर में चार शिप्स बनाए जाने थे। तो जो पहला शिप था ये बनाया गया था I N S Kamorta, okay, इसे 2005 में बनाना शुरू किया गया था इस प्रोजेक्ट के अंडर में। और क्योंकि ये सबसे पहला शिप था इसीलिए इन क्लास का जो नाम है ये कमोर्ता क्लास रखा गया है। तो 2005 में इसका कंस्ट्रक्शन शुरू हुआ था, तो ये जाके 2014 में इसको कमीशन किया गया था कमोर्टा को। उसके अलावा बाकी तीन शिप्स की बात करें तो 2016 में I N S कदमात को कमीशन किया गया। इसके अलावा 2017 में आईएनएस किल्टन को कमीशन किया गया और अब 2020 में आईएनएस कावारत्ती को कमीशन किया गया है। और ये जो चारों शिप्स के नेम हैं, ये लक्षद्वीप के आइलैंड्स के नाम के ऊपर रखे गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which company has been selected by NASA to build 4G LTE network on the moon चंद्रमा पर 4G LTE network बनाने के लिए नासा ने किस कंपनी को चुना है? तो अभी हाल ही में नोकिया को चुना है नासा ने चंद्रमा पर 4G LTE network बनाने के लिए। तो आपने बहुत जगह पढ़ा होगा 4G LTE और मोबाइल पे भी देखा होगा, ऊपर LTE लिखा रहता है। तो LTE का मतलब क्या होता है? तो LTE का फुल फॉर्म होता है लॉन्ग टर्म एवोल्यूशन। ओके, ये 4G को कहा जाता है LTE और इसका फुल फॉर्म होता है लॉन्ग टर्म एवोल्यूशन। और अब तो देखा होगा आपके मोबाइल पे ऊपर लिखा रहता है वोल्ट, तो वोल्ट का मतलब क्या होता है? तो ये कॉलिंग फैसिलिटी होती है एक, इसका फुल फॉर्म होता है एल टी तो यही होता है लॉन्ग टर्म एवोल्यूशन, और वी ओ का मतलब होता है voice over, okay, voice over L T E, okay, और ये कॉलिंग फीचर के अंदर में आता है। तो नासा 2024 तक मून में कुछ ह्यूमंस को ले जाना चाहता है और वहाँ पे वो डिग करेंगे, कुछ रिसर्च करेंगे और उस प्रोग्राम का नाम दिया गया है आर्टेमिस प्रोग्राम। और इसी प्रोग्राम के लिए वायरलेस ब्रॉडबैंड कम्युनिकेशन सिस्टम की ज़रूरत पड़ेगी वहाँ पे कम्युनिकेशन करने के लिए। तो इसी के लिए 2022 तक वहाँ पे कम्युनिकेशन सिस्टम बिल्ड करना है और इसी के लिए जो नासा है उन्होंने नोकिया को सेलेक्ट किया है मून पे 4G यानी कि LTE communication system establish करने के लिए। नोकिया ने कहा है कि अभी तो 4G LTE communication system setup किया जाएगा, लेकिन उनका जो मेन है, एम है, वो 4G को 5G में स्विच करने का है। तो पहले 4G LTE communication system setup किया जाएगा, उसके बाद उसे स्विच किया जाएगा 5G में। और इसके लिए नोकिया ने पार्टनरशिप की है एक टेक्सास की प्राइवेट स्पेसक्राफ्ट डिज़ाइन कंपनी जिसका नाम है इंट्यूटिव मशीन्स। और इसका काम क्या होगा, तो जो भी इक्विपमेंट्स लगेंगे वहाँ पे कम्युनिकेशन सिस्टम को बनाने के लिए, तो ये जो इंट्यूटिव मशीन्स है ये अपने लूनर लैंडर पे वो सारे इक्विपमेंट्स मून तक पहुँचाएगी। और नासा की बात करें तो इसकी स्थापना हुई थी 1958 में। ओके, 1958 के पहले ये नाका हुआ करता था। 1915 से उन्नीस तक नाका चला, उसके बाद उन्नीस में ये बना नासा। और नासा का फुल फॉर्म है National Aeronautics and Space Administration. यहाँ के प्रेजेंट में एडमिनिस्ट्रेटर हैं जिम ब्रिडेनस्टाइन। इसका हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी यूएसए में। और कुछ ही दिनों पहले इसका जो हेडक्वार्टर है इसका नाम चेंज करके कर दिया गया Mary W Jackson NASA headquarter. तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है करंट में। और मैरी डब्ल्यू जैक्सन कौन है, तो ये नासा की पहली महिला अश्वेत इंजीनियर थी।
तो इन्हीं के नाम में इनको ऑनर देने के लिए इनके नाम पे रखा गया है। जो नासा का हेडक्वार्टर उसका नया नाम Mary W Jackson NASA headquarters. और इसका मोटो है for the benefit of all. Next question है on which of the following date international stuttering day was observed. निम्नलिखित में से किस तारीख को अंतर्राष्ट्रीय स्टटरिंग दिवस मनाया गया? तो सबसे पहले जान लेते हैं स्टटरिंग क्या होता है। तो स्टटरिंग एक ऐसी कंडीशन है जहाँ पे लोग हकलाते हैं, बात करते करते इंसान फंबल हो जाता है, किस चीज़ों में अटक जाता है, उसको उसको प्रोनाउंस नहीं कर पाता है, तो इसको बोलते हैं स्टटरिंग, यानी सिंपल सी भाषा में कहें तो हकलाना। तो इसी के लिए अवेयरनेस फैलाने के लिए अभी 22 अक्टूबर को हर साल मनाया जाता है इंटरनेशनल स्टटरिंग डे, ओके, 22 अक्टूबर। और इसके लिए थीम रखी गई है journey of words resilience and bouncing back. Theme जरूर याद रखिएगा, journey of words resilience and bouncing back, okay. हर साल ये 22 अक्टूबर को मनाया जाता है international stuttering awareness day. Next question है who has made world record of one hour five minute sixteen seconds at world athletic half marathon championship 2020। World athletic half marathon championship 2020 में एक घंटे पाँच मिनट सोलह सेकंड का विश्व रिकॉर्ड किसने बनाया है? तो अभी हाल ही में केन्या की रनर हैं पेरिस जेप चिरचिर, के पेरिस जेप चिरचिर, इन्होंने बनाया है वर्ल्ड रिकॉर्ड एक घंटे पाँच मिनट सोलह सेकंड का, कहाँ पे? World athletic half marathon championship 2020 में। और ये वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने के साथ साथ उन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। और ये रिकॉर्ड बनाने के लिए उन्होंने अपना ही पुराना रिकॉर्ड तोड़ा था। इसके पहले उनका जो बेस्ट टाइम था एक घंटे पाँच मिनट और चौंतीस सेकंड का था, जो कि उन्होंने बनाया था प्राग में। और अभी हाल ही में ये जो world athletic half marathon championship हो रही है 2020 की, ये हो रही है गिडीनिया में, गिडीनिया जो कि पोलैंड में है। और यहाँ पे उन्होंने अपना ही वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ दिया है, 18 सेकंड का अंतर आया है। तो इनका अब जो नया टाइमिंग है ये है एक घंटे पाँच मिनट और सोलह सेकंड का, और उन्होंने गोल्ड मेडल भी जीता है। और ये हैं कहाँ की? ये हैं केनिया से। नेक्स्ट क्वेश्चन है according to third SOGA 2020 report which country has recorded highest air pollution exposure globally in 2019। तीसरी सोगा 2020 रिपोर्ट के अनुसार किस देश ने 2019 में विश्व स्तर पर सबसे अधिक वायु प्रदूषण जोखिम दर्ज किया है? तो अभी हाल ही में तीसरी सोगा 2020 रिपोर्ट जारी की गई है पोल्यूशन को लेके, और इस रिपोर्ट के अनुसार भारत 2019 में विश्व स्तर पर सबसे अधिक वायु प्रदूषण जोखिम दर्ज करने वाला देश बना है। तो ये जो रिपोर्ट है third state of global air 2020, यानी कि सोगा जिसे शॉर्ट में कहा जाए, तो थर्ड सोगा 2020 रिपोर्ट जारी की गई है। USA based health effect institute, उसके साथ ही institute for health metrics and evaluations, उनके साथ ही ग्लोबल बर्डन ऑफ डिसीजेस, इन तीनों ने मिलकर ये रिपोर्ट को जारी की है। और भारत रहा है इसमें पहले नंबर पे, और दूसरे नंबर पे रहा है नेपाल, और तीसरे पे रहा है नाइजर।
और ये जो रिपोर्ट है ये बनाई कैसे गई है, तो जो ग्राउंड मॉनिटर्स लगाए जाते हैं पॉल्यूशन मेजर करने के लिए और उनके साथ ही सैटेलाइट से डेटा लेके ये रिपोर्ट तैयार की गई है। और वहीं बात करें तो एयर पोल्यूशन के होने के कारण डेथ की, तो सबसे ज़्यादा भारत में ही डेथ हुई हैं। भारत में लगभग एक लाख सोलह हज़ार डेथ हुई हैं ओके एयर पोल्यूशन के कारण। और वहीं पे दूसरे नंबर पे रहा है नाइजीरिया, जहाँ पे डेथ हुई sixty seven thousand nine hundred. Pakistan हुआ तीसरे नंबर पे fifty six thousand five hundred के साथ। और चौथे नंबर पे है इथियोपिया, जहाँ पे हुई बाईस हज़ार नौ सौ डेथ्स। तो ये मूव करते हैं आज के इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स की तरफ। सबसे पहले है IIT Kharagpur develops CoviRap technology for COVID nineteen. तो हाल ही में आईआईटी खड़गपुर ने कोविड नाइन्टीन परीक्षण के लिए एक तरह का टेस्ट डेवलप किया है, जिसका नाम दिया गया है कोविरैप। नेक्स्ट है national police commemoration day was observed on twenty first October. इक्कीस अक्टूबर को राष्ट्रीय पुलिस स्मारक दिवस मनाया गया और ये दिवस मनाया जाता है जो ऐसे पुलिस वाले हैं जिन्होंने देश की सेवा की और अपनी सेवा में ही शहीद हो गए, अपनी जान गंवा दी, तो ऐसे लोगों को याद करने के लिए उनके ऑनर में ये दिन मनाया जाता है, नेशनल पुलिस कोमेमोरेशन डे 21 अक्टूबर को। नेक्स्ट है N K Singh launches his autobiography portraits of power. तो हाल ही में एन के सिंह जी ने अपनी आत्मकथा पोर्ट्रेट्स ऑफ पावर लॉन्च की है। नेक्स्ट है FICCI selected as the national industry partner for the third make in Odisha conclave. तो हाल ही में जो फिक्की है उसको तीसरे मेक इन ओडिशा कॉन्क्लेव के लिए राष्ट्रीय उद्योग भागीदार के रूप में चुना गया है। नेक्स्ट है TRIFED managing director Pravir Krishna won the CEO of the year and visionary leadership award. Fed के प्रबंध संचालक प्रवीण कृष्णा ने सीईओ ऑफ द ईयर और दूरदर्शी नेतृत्व पुरस्कार जीता। लास्ट है Surat BRTS has become India's largest BRTS network with coverage of 108 kilometre. हाल ही में सूरत का बीआरटीएस 108 किलोमीटर की कवरेज के साथ भारत का सबसे बड़ा बीआरटीएस नेटवर्क बन गया। तो अब समय है आज के क्विज का। आज के क्विज का क्वेश्चन है what is the rank of India in the Artern's Capital passport index. Arton Capital passport index में भारत की रैंक क्या है? तो मेक श्योर इस क्वेश्चन का आंसर जरूर दे कमेंट बॉक्स में। आइए देखते हैं कल का क्वेश्चन। कल मैंने आपसे पूछा था which bank has extended 400 million US dollar line of credit to Maldives for greater Male connectivity project. किस bank ने मालदीव को ग्रेटर माले कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट के लिए 400 मिलियन अमेरिकी डॉलर की लाइन ऑफ क्रेडिट बढ़ाई है? तो इसका राइट आंसर है EXIM bank. Okay, EXIM bank ने भारत सरकार के बिहाफ में मालदीव को 400 मिलियन यूएस डॉलर की लाइन ऑफ क्रेडिट दी है वहाँ पे ग्रेटर माले कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट के लिए। तो आज का सेशन यहीं समाप्त होता है। आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी और हेल्पफुल लगी है तो मेक श्योर वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको आज के वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो मैंने डिस्क्रिप्शन में TELEGRAM channel की लिंक दे दी है, आप हमारे TELEGRAM channel पर जाके आज का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। उसके साथ ही आप FACEBOOK में मुझे फॉलो कर सकते हैं online studyacademy 20 में, और आप INSTAGRAM में मुझे फॉलो कर सकते हैं online dot study dot academy search करके।
तो मिलते हैं कल फिर एक नए वीडियो में कुछ नए current affairs के साथ और साथ में देखेंगे कुछ इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स और क्विज तो होगा ही। तो मेक श्योर कल भी आप हमारे साथ इसी टाइम पे जुड़े। तब तक के लिए take care and thank you guys.